नमस्कार, मैं हूं नगमा और आप देख रहे हैं हम लोग। अगर पिछले कुछ हफ्तों में या महीनों में आप राजनीति पर नज़र डालेंगे तो राजनीतिक चर्चा जो है वो मंदिर, धर्म या अब गोत्र इसके इर्द गिर्द घूमती रही है। वो राहुल गांधी का गोत्र हो या जाति की बात हो, ट्विटर देखें, दूसरे सोशल मीडिया देखें, इसी के आसपास चर्चा रही और इन सब के बीच आम आदमी पार्टी छः साल की हो गई 26 नवंबर को। और आम आदमी पार्टी को आप पसंद करें या उसके विरोधी हों, लेकिन ये बात माननी होगी कि अब तक उन्होंने न जाति का, न गोत्र, न मंदिर मस्जिद का मुद्दा उठाया है। उनकी लड़ाइयाँ या उन्हें जो अनार्किस्ट बहुत लोग कहते हैं, वो लड़ाइयाँ जो हैं वो डोर स्टेप राशन डिलीवरी से लेकर एजुकेशन है या हेल्थ है या झुग्गियाँ हैं या इलीगल कॉलोनीज़ हैं, इनके इर्द गिर्द रही हैं। तो उनकी कोशिश जो है वो सियासत में एक अलग नैरेटिव पैदा करने की रही है। वो कितने कामयाब हुए हैं और कितने असफल रहे हैं, बातचीत करने के लिए आज हम लोग में हमारे साथ है ख़ास मेहमान, दिल्ली के डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर, जिनके ज़िम्मे शिक्षा भी है, कल्चर भी है, बल्कि कहें तो दिल्ली उन्हीं के हवाले है, मनीष सिसोदिया। तो बहुत बहुत स्वागत है आपका मनीष सिसोदिया हम लोग में।
बहुत बहुत शुक्रिया।
बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। और मनीष सिसोदिया के बारे में आप तमाम लोग ये बात जानते ही होंगे कि पहले मनीष जी भी पत्रकार रहे, एक्टिविस्ट हैं और उसके बाद एक्टिविज्म से धीरे धीरे वो राजनीति में आते चले गए और अब राजनीति में इतना जम गए हैं कि उनके अलावा या उनके बगैर कहें तो दिल्ली में कुछ होता नहीं है फ़िलहाल तो। तो एक बात आप में ये खासियत है कि जो लोग आम आदमी पार्टी के विरोधी भी हैं वो आपकी ज़रूर तारीफ करते हैं, तो ये क्या राज है? जैसे मनोज तिवारी पिछले दिनों यहाँ पे थे, यहाँ शो पे आए थे और उनके साथ जो भी हुआ सिग्नेचर ब्रिज पे, इधर उधर तमाम चीज़ों पे गुस्सा हो रहे थे, पर कहे मनीष सिसोदिया ने बहुत अच्छा काम किया एजुकेशन में।
नहीं, ये मनोज जी का बड़प्पन है कि वो राजनीतिक विरोध के बावजूद इस चीज़ को एक्नॉलेज कर रहे हैं कि दिल्ली में एजुकेशन में काम हो रहा है। आ, मैं इस बात से सहमत नहीं हूँ कि मेरे बिना कुछ नहीं चलता है, ऐसा ठीक नहीं है कहना बहुत ज़्यादा। पर हाँ, सरकार में मैं एक हिस्सा हूँ और कुछ अहम डिपार्टमेंट, जिम्मेदारियाँ सरकार में, पार्टी में मेरे पास में हैं, तो जिम्मेदारियाँ हैं और मैं कोशिश करता हूँ कि उनको मेहनत से और ईमानदारी से निभा सकें।
जी। जिम्मेदारियां हैं, लेकिन इसको इसी को लेकर सवाल भी हैं कि दिल्ली में आपके और केजरीवाल जी के अलावा कोई और चेहरा ही नहीं बचा है पार्टी में। लोग पार्टी छोड़ते गए, बस आप दोनों हैं। जैसे आप अमित शाह और मोदी को कह सकते हैं, आम आदमी पार्टी में आप दोनों हैं।
नहीं, मैं इससे सहमत नहीं हूँ। एक्चुअली चेहरा सिर्फ वो नहीं होता है, या मतलब एक तो चेहरा है जो टीवी पे दिखता है, एक चेहरा या ब्रेन कहिए, हार्ट कहिए, बहुत लोग हैं। आ, पार्टी में जो आदमी दफ्तर में बैठता है, हमारे राउज एवेन्यू के हेडक्वार्टर में बैठता है, वो दफ्तर संभालता है, वो भी ब्रेन है पार्टी का, वो भी अपनी जगह बहुत बड़ा मैनेजमेंट का काम कर रहा है। तो पार्टी तो नई है, तो ऐसा नहीं है। आज मंत्रालय में भी आप देखिए, सरकार में सत्येंद्र जैन से लेके इमरान हुसैन तक, कैलाश गहलोत ई ट्रांसपोर्ट पे इतना ज़बरदस्त काम कर रहे हैं और लोग पहचानने लगे हैं कि देश में ई ट्रांसपोर्ट पे बहुत शानदार काम होने लगा है। पर्यावरण में इमरान हुसैन जिस तरह से बहुत ग्रास रूट के चीज़ों को प्लग इन करने की कोशिश कर रहे हैं, तो सब काम कर रहे हैं अपनी अपनी जगह।
जी, छः साल हो गए आम आदमी पार्टी के इस बीच देखते देखते, जो पार्टी एक आंदोलन से शुरू हुई और बनी और अब छः साल पूरे हो गए।
हम्म हम्म।
यहाँ पर शो शुरू करने के पहले भी मैं लोगों से पूछ रही थी कि क्या है आम आदमी पार्टी ने क्या किया, तो सवाल ये उठता है कि आपने इतने सारे वादे किए, उसमें से क्या क्या पूरा हुआ, प्रदूषण पे क्या काम हुआ, शिक्षा पे क्या काम हुआ। मुझे पता है कि शिक्षा के बारे में तो लोग बात करते हैं कि काफ़ी सुधार हुआ है, पर आप अपना, आप क्या कहेंगे, कैसे आकलन करेंगे इन छः सालों का?
देखिए, एक तो हम ऑनेस्ट पॉलिटिक्स के कमिटमेंट पे आए थे और ऑनेस्ट पॉलिटिक्स हो रही है, इसका सबसे बड़ा मैथमेटिक्स में उदाहरण मैं आपको बता देता हूँ कि जब हम सरकार में आए थे तो हमसे पहले दिल्ली सरकार का जो बजट था वो एक हज़ार करोड़ रुपए पर एनम के हिसाब से बढ़ता था। मतलब आप तीन साल पहले जाएं तो छब्बीस हज़ार, हम दो हज़ार पंद्रह में आए थे, दो हज़ार तीन साल पहले 2012 में दिल्ली सरकार का बजट 26 था, फिर 27 हुआ, 28, उनतीस हुआ। जब हम सरकार में आए तो उनतीस हज़ार करोड़ था, एक हज़ार करोड़ रुपए के इंक्रीमेंट होता था।
जी।
पिछले तीन साल में उनतीस हज़ार करोड़ से बजट बढ़ के तिरपन हज़ार करोड़ रुपए हो गया है। आठ हज़ार करोड़ रुपए हर साल बढ़ने लगा है। तो जो बजट पहले, जो टैक्स कलेक्शन एक हज़ार करोड़ बढ़ता था, वो अब आठ हज़ार करोड़ बढ़ रहा है। हम ईमानदारी की पॉलिटिक्स करने आए थे। हमने हमने कुछ बातें कही थी, वही बिजली हाफ करेंगे। बिजली आज दिल्ली में देश में सबसे सस्ती मिल रही है। आ, सारे मेट्रोज को आप देख लीजिए। और पिछले तीन साल से सिर्फ सस्ती नहीं मिल रही है, पिछले तीन साढ़े तीन साल से दिल्ली में बिजली के दाम नहीं बढ़े हैं।
हम्म।
पानी सस्ता मिल रहा है, पानी बहुत सारी कॉलोनीज में मुफ्त मिल रहा है, बहुत सारी नई कॉलोनीज हैं जिनमें पानी आ गया, टैंकर माफिया बंद हुआ है।
जी।
हेल्थ में मोहल्ला क्लिनिक की सारी दुनिया में तारीफ हो रही है।
नहीं, पर मोहल्ला क्लिनिक की दुनिया में तारीफ हो रही है, पर ज़्यादातर लोग कहते हैं कि बहुत जगह मोहल्ला क्लिनिक सिर्फ हैं और उसमें वो बस पड़े हुए हैं।
हाँ, नहीं नहीं, देखिए, जो जो भारतीय जनता पार्टी की ओर से वीडियोस प्रचारित किए जाते हैं वो छह मोहल्ला क्लिनिक के हैं, और हम तो खुद ही कह रहे हैं ये छह वो मोहल्ला क्लिनिक हैं जहां एलजी साहब ने हमें डॉक्टर अपॉइंट नहीं करने दिए, क्योंकि अभी अपॉइंटमेंट उनके पास में है।
जी। काम कितना करना कितना मुश्किल है, क्योंकि एलजी साहब से टकराव है, एसीबी से टकराव है, सभी ने आपके ऊपर केसेस कर रखे हैं, आपके इतने सारे मंत्रियों के ऊपर केसेस हैं, तो फिर आप लोग मतलब, और फिर हर बार होता है कि
बहुत बहुत मुश्किल रहा है। वो केस होते हैं, केस होते हैं चार महीने, छह महीने, आठ महीने बाद अदालत में कुछ बचता नहीं उनमें, वहाँ अदालत में बरी हो जाते हैं सब, बोले पुलिस को भी डांट लगती है।
हाँ। जी।
उन्नीस मामलों में अब तक जो एक के बाद एक खत्म हुए हैं, ऐसे फर्जी केस लगा रखे थे।
हम्म। हम्म।
तो फर्जी केस लगाते हैं,
मतलब 22 में से 19 केसेस जो हैं वो वो जो हैं वो डिस्चार्ज कर दिए गए हैं, क्योंकि वो केसेस जो है उसमें दम नहीं था।
डिस्चार्ज हो चुके हैं। वही तो फर्जी फर्जी अब ये
पर लगातार केसेस लड़ते रहिएगा, आपके ऊपर केसेस होते रहते हैं, तो ये आप काम दिल्ली वालों के लिए कब कर पाएंगे?
दुर्भाग्य है इस देश में, दुर्भाग्य है कि केंद्र में ऐसी सरकार बैठी है जो काम करने में यकीन नहीं करती, बल्कि जो काम कर रहा हो उसके खिलाफ इनकम टैक्स, पुलिस, सीबीआई, जितने भी उसके पास एनफोर्समेंट डिपार्टमेंट है उसको छोड़ के रखती है।
हम्म
उनसे विजय माल्या नहीं पकड़ा जाता, वो मनीष सिसोदिया के पीछे पुलिस लगा रखी है, तो विजय माल्या निकल जाता है।
हम्म
तो ये दुर्भाग्य है, पर है।
हाँ, पर मनीष सिसोदिया जी, एक बात आपने भी कहा कि विजय माल्या उनसे नहीं पकड़ा जा रहा है, वो भाग जाता है, मनीष सिसौदिया के पीछे पुलिस है, पर आप उनका विरोध तो करते हैं, पर बड़े मुद्दे जब होते हैं तो आप लोग के ऊपर आरोप लगता है कि आप कुछ कहते नहीं हैं। जैसे रफाल पे आपने कुछ कहा नहीं अब तक, क्या मतलब उस पर दुनिया भर की पार्टियां कुछ ना कुछ कह रही,
क्या बात कर रहे हैं रफेल? नहीं, हम हमारी पार्टी लगातार इस पे प्रेस कॉन्फ्रेंस करती रही है, हमने विरोध किया।
क्या स्टैंड है रफाल पे आम आदमी पार्टी का?
रफेल पे बहुत बड़ा भ्रष्टाचार हुआ है। हम तो खुद ही कह रहे हैं कि यार आप मतलब रफेल का प्राइस तक नहीं बता रहे हो, क्या डील हुई ये नहीं बता रहे हो, ट्रांसपेरेंसी नहीं रख रहे हो, ट्रांसपेरेंसी रखो, सरकार को बताना पड़ेगा।
आम आदमी पार्टी जैसे बहुत सारे मुद्दों पर धरना दे देती है, आपको कहा था ना हर चीज में आप धरने पे बैठ गए, आप हफ्तों धरना दे रहे हैं, रफाल पे नहीं कुछ आप लोगों ने इस तरह का किया या क्या स्टैंड है आपकी पार्टी का?
नहीं, रफाल पे हो सकता है धरना ना किया हो, बट आवाज़ उठाने में हम कभी भी पीछे नहीं रहे और सबसे ज़्यादा आवाज़ उठाई है हम लोगों ने।
जैसे केजरीवाल जी ने कल ही ये बात आ, आ, कही है, ट्वीट किया था बल्कि कि प्रधानमंत्री मोदी जो हैं वो दिल्ली की सेहत के लिए हानिकारक हैं। <laughs>
बिल्कुल देश की सेहत के लिए हानिकारक है वो तो।
हाँ, तो अब अब किसानों का इतना बड़ा मार्च दिल्ली में हुआ, वहां पर कल अरविंद केजरीवाल जी नजर आए और बड़े तमाम लीडर्स थे, उनके साथ प्लेटफॉर्म शेयर किया, राहुल गांधी के साथ वो नजर आए, इसके पहले भी राहुल गांधी के साथ वो नजर आए हैं, कर्नाटक में भी नजर आए हैं। तो सवाल उठता है महागठबंधन के ऊपर भी।
नीचे तो कहीं कुछ है नहीं महागठबंधन जैसा, और मुझे लगता नहीं कि महागठबंधन जैसा कुछ निकलेगा चुनावों में।
जी हम्म।
अलग अलग राज्यों में लोग अपने अपने हिसाब से, जैसे मैंने सुना है कर्नाटक में कांग्रेस और जेडीयू साथ जा रहे हैं, जैसे जो मीडिया खबरों से ही पता चलता है कि उत्तर प्रदेश में सपा बसपा ने आगे के लिए साथ लड़ने का मन बनाया हुआ है।
हम्म
तो वैसे वैसे लोग अलग अलग राज्यों में अपना वो बनाएंगे जहां जिसके जो मुफीद करता होगा।
ये सब लोग कहते हैं कि महागठबंधन एक ना बने, पर अलग अलग, जैसा आप भी कह रहे हैं कि राज्यों में कुछ गठबंधन बनेंगे और वही एक महागठबंधन की अगर सूरत ले, या जैसे अगर एंटी बीजेपी प्लेटफॉर्म जो है, तो इसमें आम आदमी पार्टी का रोल आप क्या देखते हैं अलग अलग राज्यों में?
देखिए, आम आदमी पार्टी कोई राष्ट्रीय परिदृश्य में अभी कोई ऐसी पार्टी नहीं है जो हम कोई बहुत बड़ी भूमिका के बारे में अपनी बात कर सकें। हम दिल्ली में हैं, हमारी सीधी लड़ाई बीजेपी से है और दिल्ली में कांग्रेस कहीं है नहीं।
हम्म
बाकी राज्यों में अभी हम शुरू कर रहे हैं, वहाँ मतलब पंजाब में शुरू कर रहे हैं, हरियाणा में शुरू कर रहे हैं, वहाँ हमारा कुछ ऐसा अभी मतलब हम शुरुआत कर रहे हैं, अभी तो आने वाला समय बताएगा कि किस तरफ चीज़ें जाएंगी।
जी।
पंजाब में हमारे पास में एक अच्छा जनादेश है, हमारे पास लीडर ऑफ अपोजिशन है, हमारे पास चार सांसद हैं।
दिल्ली और पंजाब में आप अपने बल पे हैं और बाकी राज्यों में क्या किसी तरह के किसी के साथ सहयोग करेंगे जैसे पहले भी?
देखिए, दिल्ली, पंजाब, हरियाणा के अलावा हम मतलब अभी कुछ सीटों का आकलन कर रहे हैं कि हम कहाँ।
तो पहले जैसे आप लोगों ने 432 सीटों पे कैंडिडेट खड़े किए थे और जीते थे तेरह सिर्फ, तो उस तरह का कुछ अब करने की कोई दोबारा?
वो एक प्रयोग था, हमको भी पता था हाँ हाँ। वो एक अलग तरीके का प्रयोग था, वहाँ हम अपने हर कार्यकर्ता को जहाँ जो भी लीडर था उसको एस्टेब्लिश करना चाहते थे। हमको भी पता था कि जीतना नहीं है, लेकिन आम आदमी पार्टी का जो लीडर है किसी ज़िले में, मान लीजिए त्रिपुरा के किसी ज़िले में आम आदमी पार्टी का लीडर है, वो अगर लोकसभा चुनाव लड़ता है तो सांसद बन के आ जाएगा, वो ऐसा हमें भी कोई आभास नहीं था, पर वो वहाँ आम आदमी पार्टी के लीडर के रूप में एस्टेब्लिश होता है और वो हुआ।
हम्म हम्म जी जी हम्म
तो उस दिशा में एक अच्छा प्रयोग था, लेकिन अभी मुझे नहीं लगता कि लोकसभा चुनाव हम पूरे देश में लड़ेंगे उस तरह से, पर कुछ सीटें आइडेंटिफाई हमने कर रखी हैं पूरे देश में जिन पे हम अपने आप को स्ट्रांग मानते हैं और वहाँ चुनाव लड़ेंगे।
पंजाब उसमें से एक राज्य है जहाँ आपने अच्छा किया है, पर पंजाब में आपकी पार्टी में जो फूट है उसको नहीं संभाल पा रहे हैं, अंदरूनी फूट जो है लोग छोड़कर जिस तरह से
पंजाब ऑफकोर्स उसमें से एक राज्य है। पंजाब में खैरा साहब थोड़ा सा अनफॉर्चुनेट हो गया कि उनको हमने लीडर ऑफ अपोजिशन बनाया और वो जब उनको चेंज किया तो वो नाराज़ हो गए। हालांकि उनको थोड़ी शालीनता दिखानी चाहिए थी और उनको चाहिए था कि भाई पंजाब की लड़ाई अगर वो नहीं लड़ पाए और पार्टी की तरफ से अब किसी और को आगे लाया जा रहा है तो उसमें उतनी शालीनता के साथ रहते।
आपके ऊपर पिछले दिनों जिस जिस वजह से आम आदमी पार्टी बार बार खबरों में होती है, अब एक सिग्नेचर ब्रिज का हंगामा हुआ, मनोज तिवारी भी यहाँ पर आए थे, अब उसमें आप आपके जो मंत्री रहते हैं, एमएलए रहते हैं, उनके खिलाफ भी एफआईआर, मतलब ऐसा देखा गया कि मनोज तिवारी वो इस तरह से झपट पड़े।
खाली एफआईआर नहीं हुई है, मुझे तो आश्चर्य है कि मनोज तिवारी जी और उनके साथियों ने सीएम पे बॉटल फेंकी, उसमें पानी था, तेजाब होता, क्या होता, पत्थर होता, पता नहीं, लेकिन पुलिस ने उल्टे जो एफआईआर की है वो की है अरविंद केजरीवाल के ऊपर अटेम्प्ट टू मर्डर.
हम्म। हाँ, नहीं Manoj,
As if Arvind Kejriwal के ऊपर 308 लगा के कि वो मनोज तिवारी को मारना चाहते थे।
पर मनोज तिवारी यही बैठे थे इस कुर्सी पर। मनोज तिवारी ने बार बार कहा कि मुझे तो, मैं तो मर सकता था, गिर सकता था, मुझे मारने की साजिश थी।
मैं वही कह रहा हूँ ना कि अब वो तो सारे वीडियोस में भी है कि बोतल कौन फिकवा रहा है, हंगामा कौन कर रहा है, स्टेज के पास एक सरकारी प्रोग्राम चल रहा है, आप सांसद हैं, आप एक देखिए, हाँ मैंने उनको वो कह रहे थे ट्विटर पे कि साहब हम आएंगे, मैंने कहा आप आ जाइए, गरिमा बना के आइए।
पर आप लोगों ने उन्हें बुलाया था, उन्होंने कहा कि मुझे इनविटेशन दिया गया था ट्विटर पे।
जब हम वहाँ पहुँचे तो वहाँ वो 40-50 लोगों के साथ स्टेज के पीछे खड़े हुए और वो काले झंडे मोदी मोदी मोदी। मैंने कहा ठीक है भाई, इसका मतलब वो गरिमा तो बना के नहीं आए। अगर मनोज तिवारी जी आते और वहाँ खड़े होते, हो सकता है मैं ही कहता जी तिवारी जी आप सांसद हैं आप आइए, पर वो गरिमा तो नहीं थी कि 40 लोगों के साथ आप काले झंडे दिखा के हाय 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 करेंगे, तो वो तो गरिमा नहीं है।
केजरीवाल जी और आम आदमी पार्टी पर यह आरोप भी लगता है कि आप लोग अपनी पब्लिसिटी के लिए खुद इस तरह की चीज़ें करते हैं। मैं पिछली
मनोज तिवारी जी को मैंने ही बुलाया था क्या?
<laughs> नहीं, मैं बात कर रही हूँ वो जो एक मिर्ची पाउडर फेंकने वाला कांड सामने आया कि वो एक गंभीर मामला है और एक आदमी सिक्योरिटी ब्रीच करके अरविंद केजरीवाल सीएम के दफ्तर के बाहर आता है और ये इस तरह का हमला करता है, कुछ नहीं हुआ वो अलग बात है, पर ये मामला गंभीर है।
हमने बुलाया था।
बीजेपी विपक्ष जो है उनसे पूछिए तो वो कहते हैं कि ये खुद पर पब्लिसिटी के लिए हमले कराते हैं, बार बार इस तरह के हमले कराते हैं, कहीं कुछ निकल कर सामने नहीं आया। कोई आदमी अगर मिर्ची पाउडर लेके चला जाता है, इसके लिए बीजेपी तो जिम्मेदार नहीं है। जो आप लोगों ने कहा कि ये बीजेपी का शख्स है।
अगर हम करा रहे हैं तो हमारा ही आदमी होगा, वो कहीं लिंक होंगे हमारे। आपके पास तो पुलिस है, आपके पास ईडी है, आपके पास सीबीआई है, आपके पास सारी दुनिया की सर्वेलेंस है।
हम्म जी
आप लगा दीजिए सर्वेलेंस पे, पकड़ लाइए कि देखो ये आदमी तो मनीष सिसौदिया के साथ बैठा हुआ था साजिश रचने के लिए, और हमने तो दिखा दिया।
हम्म
उस आदमी का फेसबुक पेज है, वो कहता है मैं बीजेपी व्यापार मोर्चा में फलाना पद पे हूँ, पंद्रह बीस दिन की उसकी एफबी पोस्ट है जिस पे वो हेट्रेट फैला रहा है।
उसके अलावा फिर भी फिर हमला एक लाइव कार्ट्रिज का मामले सामने आ गया, लेकिन उसमें भी कहा जा रहा है कि आप लोगों ने, यानी कि जैसा मैं पढ़ रही थी कि चीफ मिनिस्टर की ऑफिस की तरफ से कोई कंप्लेन इसमें नहीं किया गया या आम आदमी पार्टी की तरफ से, तो
नहीं नहीं, सवाल यह है कि चीफ मिनिस्टर कोई ऐसा आदमी नहीं है जो कंप्लेनेंट बनेगा। पुलिस चीफ मिनिस्टर के ऑफिस में मौजूद है, घर में मौजूद है, चीफ मिनिस्टर की सिक्योरिटी में पुलिस रहती है।
पर चीफ मिनिस्टर ये कह रहे हैं कि अगर मोदी जी मुझे सिक्योरिटी नहीं दे सकते, यानी कि दिल्ली के मुख्यमंत्री को, तो मोदी जी गद्दी छोड़ दें। जब आप ये कह रहे हैं तो आपने अपनी तरफ से कंप्लेन भी नहीं किया।
सही बात है।
विजेंद्र गुप्ता ये कहते हैं कि जो हाई वोल्टेज ड्रामा आम आदमी पार्टी की तरफ से, वो एक कॉन्स्पिरेसी है।
नहीं, पुलिस ने तो खुद ही एफआईआर कर ली है ना। जब देखिए पुलिस एफआईआर कर चुकी है, अब हम कहें नहीं जी हमारी वाली एफआईआर करो, उसका कोई ये मतलब बेतुकी सी बातें लगती हैं ये।
इतने नॉन सीरियस इमेज आप लोगों की क्यों हो गई आम आदमी पार्टी की? कुछ भी होता है तो उसको गंभीरता से लेने के बजाय लोग कहने लगते हैं कि आप ड्रामा कर रहे हैं, आप विक्टिम कार्ड प्ले कर रहे हैं और आप धरना दे देंगे और आप विक्टिम कार्ड प्ले करने लगेंगे।
<laughs> नहीं, हम देखिए साजिश इसमें क्या है, अगर कोई आदमी आता है मुख्यमंत्री जी के दफ्तर के सामने, इसकी जांच तो होनी चाहिए ना कि वो वहाँ कैसे पहुँचा।
क्या है ये साजिश?
अब एफआईआर है, उसकी जांच करके दे पुलिस। अब जांच तो हो नहीं रही, उनको पता है कि उन्होंने भेजा था, जांच होगी तो पकड़े जाएंगे कौन से बीजेपी के नेता से उसने फोन किया था। तो इसलिए यही सब चिल्ला दो जी victim card, victim card, victim card, जांच करवाओ ना।
अभी एक और आपके मंत्री सत्येंद्र जैन, होम मिनिस्टर, उनके ऊपर जो डिस्प्रोपोर्शनेट एसेट का केस है, क्या है वो?
वो भी बहुत फनी है। <laughs>
आप, आप लोगों ने कहा नहीं कराएंगे, इधर सीबीआई को उनके ऊपर कार्रवाई करने की इजाजत मिल गई है।
वो इतना फनी है कि वो वो कह, वो वो जो कह रहा है वो पूरा केस इस तरह से है कि साहब सत्येंद्र जैन के पास ना आय से अधिक संपत्ति है और उन्होंने अनऑथराइज कॉलोनीज को प्लान में पैसा कमा लिया। अब सत्येंद्र जैन 2015 में मिनिस्टर बने, 2011 में वो मान लीजिए 12 में पार्टी बनी तो 12 के बाद ही जुड़े, पर चलिए 12 से पार्टी बनी, 2012 में राजनीति में आए, 2006 में उन्होंने इतना पैसा कमा के रख लिया था कि मैं एक दिन मंत्री बनूंगा और अनऑथराइज कॉलोनीज में नंबर दो का पैसा करवा के कमाऊंगा। तो जो आय से अधिक संपत्ति उनके पास जो सो कॉल्ड पाई जा रही है, अभी तो वो भी प्रूव नहीं हुआ है, वो भी जांच होनी है कि आय से अधिक थी कि आय के बराबर थी, वो 2006 का मामला है। तो 2006 में उन्होंने आय से अधिक संपत्ति कमा ली, सो कॉल्ड आरोप है, इस तैयारी के साथ कि एक दिन अरविंद केजरीवाल धरने पे बैठेंगे, अन्ना हजारे धरने पे बैठेंगे, फिर एक पार्टी बनेगी और उसमें अनऑथराइज कॉलोनीज बनेंगी और अनऑथराइज कॉलोनीज में मैं पैसा कमाऊंगा। फर्जी फर्जी केस रेगुलराइज कर रहे हैं, उनमें डेवलपमेंट करा रहे हैं।
इलीगल कॉलोनीज को रेगुलराइज करने की जो मांग है ये उसके पीछे है,
इलीगल कॉलोनी में सीवर डलना,
पर वो रेगुलराइज कराने में भी तो आप लोग को अड़ंगे लग रहे हैं ना। वो रेगुलराइज कराने में आप कहते हैं कि बीजेपी नहीं चाहती कि वो रेगुलराइज हो।
हाँ बिल्कुल लग रहे हैं। बीजेपी नहीं चाहती बिकॉज इलीगल कॉलोनी दिल्ली में दुधारू गाय रही हैं। वहाँ के लोगों से पैसा इकट्ठा करना, वहाँ के लोगों के डेवलपमेंट के लिए नाम पे कुछ कुछ करते रहना, हमने उन सारी चीज़ों को लेजिटिमेट किया कि लेजिटिमेट कर देते हैं, हर चीज़ हर कॉलोनी रेगुलराइज हो जाएगी, रेगुलराइज हो जाएगी। तो हर कॉलोनी में हम सीवर डलवा रहे हैं, हर कॉलोनी में हम सड़क बनवा रहे हैं, हर एक कॉलोनी में हम जहाँ सीवर अभी पॉसिबल नहीं है तुरंत नालियाँ बनवा रहे हैं ताकि लोग बारिश आए तो एक नरकीय स्थिति में ना रहें। के
ये जो आप रेगुलराइज करवा रहे हैं, आज जो सीवर बनवा रहे हैं, उस पर आपके विरोधी ये भी कहते हैं कि आप दिल्ली को क्या झुग्गी कैपिटल बना देंगे।
देखिए, आप चाहें नहीं चाहें, दिल्ली का एक कड़वा सच है कि आज दिल्ली का 90 परसेंट आबादी अनऑथराइज कॉलोनीज और स्लम्स में रह रही है। केवल 10-12 परसेंट आबादी है जो कोठियों में या अपार्टमेंट्स में, डीडीए के फ्लैट्स में रह रही है। अब या तो आप इन सारे 90 परसेंट लोगों को उठा के दिल्ली से बाहर फेंक दो और बोलो जी हम तो यहाँ कोठियाँ बनाएंगे, हम तो यहाँ फ्लैट बनाएंगे, और बना लो, वो आप कर नहीं सकते, इनह्यूमेन है और इम्पॉसिबल है। तो अब इन कॉलोनीज़ में लोग जिन हालात में रह रहे हैं वहाँ उनको बेटर सुविधाएं दो। हम ये कह रहे हैं साहब ये कॉलोनी बस गई, आपके नेताओं ने और अफसरों ने उस वक्त पैसा खाया और ये कॉलोनी बसने दी, अब ये बस गई यहाँ, अब लोग रह रहे हैं, वो तो बेच बेच के दो तीन बार चले गए, अब इनको सीवर तो दे देते हैं, इनको सड़क तो बनवा देते हैं इनके मोहल्ले में। आप सड़क नहीं बनवाओगे, बोले जी इलीगल है, आदमी रह रहा है उससे टैक्स ले लोगे, वोट ले लोगे।
तो आपका भी वोट बैंक है, तो आप अपने वोट बैंक के लिए, वो बीजेपी का वोट बैंक नहीं, इसलिए वो काम पर नहीं, आपके ऊपर कहा था कि जो झुग्गी में लोग रह रहे हैं या जो गरीब लोग, मिडिल क्लास के लिए आपने कुछ नहीं किया, आप सिर्फ झुग्गियों पर ही फोकस कर रहे हैं।
बिल्कुल पूरी दिल्ली हमारा वोट बैंक है, पूरी दिल्ली हमारा वोट बैंक है। दिल्ली में अगर सबसे सस्ती बिजली मिल रही है तो दिल्ली के मिडिल क्लास को भी मिल रही है। अगर आज दिल्ली में प्राइवेट स्कूल्स की साढ़े तीन साल से फीस नहीं बढ़ी है तो ये तो सब क्लास के बच्चों को फ़ायदा हो रहा है। अगर आज दिल्ली में ईमानदारी से टैक्स कलेक्शन हो रहा है, रिश्वत नहीं ली जा रही है। पहली बार ऐसा हुआ, मुझे पता चला कि दिवाली के पहले कोई इंस्पेक्टर किसी व्यापारी के यहाँ रिश्वत लेने पहुँच गया कि साहब दिवाली पे। मैंने पता किया तो कुछ कुछ गड़बड़ी पाई गई, मैंने 25 के 25 अधिकारियों को सस्पेंड ही नहीं किया, यहाँ से सरेंडर कर दिया।
ये जो करप्शन की के खिलाफ कार्रवाई की आप बात करते हैं, जैसे अप्रैल 2017 की बात है, सबको पता है अब तो, पर कुमार विश्वास आपके यहाँ के सीनियर लीडर थे, उन्होंने एक वीडियो रिलीज करके अटैक किया था केजरीवाल पर कि किस तरह से करप्ट मिनिस्टर को वो बचा रहे हैं।
क्या क्यों बोल रहे थे, उनके अपने रीजंस हैं, उनकी अपनी नाराज़गियाँ हैं।
नाराजगी किस वजह से?
हाँ होंगी, पार्टी नाराज़गी होगी। देखो नाराज़गियाँ तो बहुत वजह से होंगी और हम हमेशा कहते हैं अपनी पार्टी के बारे में कि देखिए साहब, हमारे बारे में ना ये इमेज मत बनाओ साहब, ये ऐसी पार्टी है जो आपस में लड़ेगी नहीं।
हम भी आम आदमी हैं, हमारे घर में भी झगड़े होंगे, हम बीवी बच्चों से भी झगड़ेंगे, हम आपस में भी दोस्तों से भी झगड़ेंगे, हम सा, हम में सारी बुराइयां हैं। हम सिर्फ एक काम के बारे में अपना दावा करते हैं कि हम जब सरकार में बैठेंगे ईमानदारी से राजनीति करेंगे।
नहीं, पर जो भी
वहां गड़बड़ी कर रहे हो आप हमें बताओ।
कुमार विश्वास आपकी पार्टी के थे, जब वो भ्रष्टाचार के लिए एक वीडियो सामने लाते हैं तो उनको ये कह देते हैं अमानतुल्लाह खान कि आप तो बीजेपी के एजेंट हैं। तो सिर्फ बीजेपी के एजेंट कहकर भ्रष्टाचार तो नहीं मिट जाएगा अगर वो दिखा रहे हैं कुछ तो।
नहीं तो भ्रष्टाचार अगर होता तो कोर्ट में भी प्रूव होता। अभी तक कहाँ है वो भ्रष्टाचार, मैं वही तो पूछ रहा हूँ।
कुमार विश्वास तो बहुत अभिन्न अंग थे आपके, तो कुछ तो नाराजगी हुई होगी ना उनसे।
इसीलिए तो कुमार विश्वास से इसीलिए तो कुमार विश्वास से पूछा ना कि भाई कहाँ है वो भ्रष्टाचार। बीजेपी के चार लोग खड़े होकर चलाने लगते हैं भ्रष्टाचार भ्रष्टाचार भ्रष्टाचार, हमारी पार्टी के भी दो लोग कहने लगे तो उनसे पूछना तो पड़ेगा भाई कहाँ है।
हम्म, तो कुछ मिला नहीं भ्रष्टाचार, विकास की तरह गायब हो गया वो भी।
कुछ भी नहीं मिला। विकास की तरह गायब हो जाता है, वो कहीं से उछाला जाता है निकल जाता है।
आपकी पार्टी के ऊपर एंटी वुमन होने का मंत्रियों के ऊपर आरोप लगा, अब उसको एंटी औरत पार्टी तक बता दिया गया क्योंकि सोमनाथ भारती का जो मामला है वो उन, उन्होंने कहा, मतलब किसी महिला पत्रकार के साथ जो उन्होंने बदजुबानी की है,
दस सेकंड का वीडियो देखो तो आपको लगता है सोमनाथ भारती बहुत खराब कर रहे हैं, पर तीन मिनट का वो वीडियो देखो तो आपको लगेगा वो लड़की क्या कर रही है, एंकर, वो पत्रकार है, वो पत्रकारिता कर रही है।
कुछ कुछ तो किया था ना, क्या कर रही थी वो?
जिस तरह से वो बात कर रही थी, एक पत्रकार, मतलब क्वेश्चन थोड़ी पूछ रही है वो। वो आप देखिए उसको, उस पूरे तीन मिनट के वीडियो को देखिए और फिर देखिए आप एक नेता को बात कर रहे हैं उससे फ़ोन पर, आप कह रहे हैं उसको किसी कोई घटना हुई है उस पर आपसे रिएक्शन ले रहे हैं और आप उससे एकदम ऐसे बीजेपी के गली के कार्यकर्ता की तरह से लड़ रहे हैं उससे वहाँ और उसके साथ बदतमीजी कर रहे हैं। तो उस लड़की ने जो सो कॉल्ड पत्रकार है उसने पत्रकारिता की गरिमा खत्म कर दी वहाँ पे। आप अपेक्षा करोगे नेता तो हमेशा जी हाँ बहुत बढ़िया हाथ जोड़ के बात करता रहेगा, उसको गालियाँ पड़ती रहें, टीवी के नाम पत्रकारिता के नाम पर आप उस पर लठ लेके चढ़ जाओ और वो कहेगा नहीं उसको तो हाथ जोड़ने चाहिए थे, नेता था। भैया आम आदमी है, गुस्सा हमको भी आता है।
लेकिन आप लोगों को खेद है उसके ऊपर कि उन्होंने ऐसा कहा कुछ?
सामान पे नियंत्रण रखना चाहिए जितने हद तक हो जाए, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि आम आदमी पार्टी इसकी वजह से एंटी विमेन हो गई।
एंटी औरत पार्टी आपका नाम हो गया।
क्या नाम दे देते लोग, पता नहीं।
चलिए एक ब्रेक लेंगे छोटा सा हम लोग में, और ये बातचीत मनीष सिसौदिया से जारी रहेगी। जो अच्छा काम मनीष सिसौदिया ने किया एजुकेशन पे, उसके बारे में बातचीत होगी और कुछ लोगों के सवाल इस ब्रेक के बाद। आप देख रहे हैं हम लोग, हमारे साथ हैं दिल्ली के डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर मनीष सिसौदिया। मनीष सिसौदिया ने एजुकेशन के क्षेत्र में बहुत अच्छा काम किया है और जहां ये कहा गया कि प्रधानमंत्री मोदी ने भी एग्जाम पर किताब लिखी और स्ट्रेस से बच्चे कैसे डील करें, उन्होंने एग्जाम वॉरियर्स के नाम से किताब लिखी। आप लोगों ने उस स्ट्रेस को कम करने के लिए एक हैप्पीनेस करिकुलम लागू कर दिया है। तो क्या है ये हैप्पीनेस करिकुलम और ये किस तरह काम कर रहा है, इससे क्या फायदा नजर आ रहा है कुछ?
देखिए, हैप्पीनेस करिकुलम बहुत इंटरेस्टिंग इंटरवेंशन है एजुकेशन में और मैं मानता हूँ कि हम हमेशा बात करते रहे कि एजुकेशन में स्ट्रेस बहुत है, एजुकेशन में अच्छे आदमी बनाने की प्रक्रिया पे क्या हो रहा है, हम मोरल स्टोरीज पढ़ाते हैं, इसमें हम माइंडफुलनेस पे बात करते हैं, हम इसमें स्टोरी डिस्कशन होता है, इसमें एक्टिविटीज़ हैं और रिलेशनशिप को बहुत, रिलेशनशिप और आपके आपके वर्क को इमोशन से जोड़ने का काम है।
जी।
अभी तीन महीने हुए हैं इसको शुरू हुए और खुशी की बात यह है कि तीन महीने के अंदर अंदर हमारे प्रिंसिपल्स ऑब्जर्व करने लगे हैं कि बच्चों के अंदर गुस्सा कम हुआ है, एग्रेशन जो अननेसेसरी था, बच्चों का बिहेवियर चेंज हुआ है, वो टॉयलेट के वो सिंक तक तोड़ते रहते थे। ऐसा मुझे प्रिंसिपल्स ने बताया कि अब बच्चों का वहाँ रिसेस के दौरान बहुत झगड़े होते थे आपस में। बड़ी घटना यह है कि रोज़ाना दस लाख बच्चे सबसे पहले सुबह बैठ के पाँच मिनट के लिए माइंडफुल मेडिटेशन करते हैं। माइंडफुलनेस एक मेडिटेशन, एक साइंटिफिक वे ऑफ मेडिटेशन है, जिसमें कोई पूजा पाठ नहीं है, जिसमें कोई मंत्र का उच्चार नहीं है, कुछ नहीं है, बस एक माइंडफुलनेस सिटिंग होती है, माइंडफुल सिटिंग बोलते हैं उसको। माइंडफुल सिटिंग मेडिटेशन करते हैं तो पाँच मिनट दस लाख बच्चे हमारे बीस हज़ार क्लासरूम्स में बैठ के पाँच मिनट मेडिटेट करते हैं, माइंडफुल मेडिटेट। उदाहरण में बस समझा देता हूँ, मैं बच्चों से जाके पूछता हूँ फ्लिप साइड पे कि भाई आपको क्या फ़ायदा हो रहा है, तो बच्चे कहते हैं साहब हमारा मन शांत रहने लगा। तो मैंने पूछा यार तुम छठी सातवीं आठवीं में पढ़ते हो, तुम्हारा मन में ऐसी क्या टेंशन थी छठी सातवीं आठवीं के बच्चों को जो शांत रहने लगा आप? तो एक लड़की ने मुझे बताया कि सर आप समझेंगे नहीं, हम, और ये हमारी सोसाइटी का एक कड़वा सच भी है, उसने जो वो बताती है, बोली कि मेरे घर में मेरे हमेशा इस बात को झगड़ा रहता था कि मेरे भाई को अच्छे कपड़े मिलते हैं, अच्छा पढ़ने को मिलता है, अच्छा गिफ्ट मिलते हैं, मुझे नहीं मिलते, मुझे ब्रेकफास्ट उतना हेल्दी नहीं मिलता जितना मेरे भाई को मिलता था, मेरा मैं रोज़ झगड़ के आती थी और फिर मैं पढ़ नहीं पाती थी।
जी।
पर जब से यहाँ पे माइंडफुलनेस की क्लास शुरू हुई है, बोले मैं स्कूल में आती हूँ, मेरे घर में कितने झगड़ा हो, मैं स्कूल में आती हूँ तो मेरा पढ़ने में मन लगता है।
इसको हैप्पीनेस करिकुलम और एजुकेशन में इस तरह के इंटरवेंशन तो कर पाए, पर बहुत सारी चीज़ों में रुकावटें हैं, जैसे आपकी मांग रही अभी खास करके जो मुख्यमंत्री के साथ इस सिक्योरिटी ब्रीचेस हुए कि दिल्ली पुलिस को दिल्ली सरकार के अधीन होना चाहिए, वहाँ पे क्या चल रहा है?
संविधान में लिखा हुआ है साहब पुलिस, लैंड और पब्लिक ऑर्डर, दिल्ली पुलिस अलग रहे, मतलब वो अलग रहेगा, ठीक है जी, बिल्कुल एलजी के पास रहेगा। लेकिन अगर ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट की स्ट्राइक चल रही है, एस्मा लगाता है, एस्मा में हम पुलिस वालों को कहते हैं साहब इनको अब क्या वो काम पे जाएं, और वो कहते हैं नहीं साहब आराम से धरना दे रखे हैं हम क्यों वो करें। इस मामले में तो दिल्ली के आईएएस अफसरों को ट्रांस, मेरे ट्रांसपोर्ट कमिश्नर के पास ये पावर होनी चाहिए कि वो दिल्ली पुलिस को अधिकार दे सके, ऑर्डर दे सके। उससे निकल के आया कि सब दिल्ली के चुने हुए सरकार के पास में अपने अधीन आने वाले काम कराने का अधिकार तो दिल्ली पुलिस से होना चाहिए ना।
तो पहले जो सरकारें रही होंगी उनको भी ये समस्या होगी, वो कैसे काम कर पाती थी?
बिल्कुल रही है, उन्होंने काम ही नहीं किया।
शीला दीक्षित की काम नहीं किया उन्होंने।
क्या किया बताओ? आज अगर स्कूलों में मुझे इतनी मेहनत करनी पड़ रही है, जब मैं सरकार के स्कूलों में गया तो वहाँ समय जाले लगे होते थे, पूरा सब आज पब्लिक ट्रांसपोर्ट सिस्टम इतना बुरी हालत में है। हम तो जुम्मा जुम्मा तीन साल से ही हैं, किसने ख़राब किया?
हम्म। हम्म।
यहाँ सिर्फ फ्लाईओवर बनवाने से थोड़ी विकास होता है, उसके लिए बसेस भी लानी पड़ती हैं।
जी। तो दिल्ली में जो मल्टीप्लिसिटी है एजेंसीज की, हाँ। दिल्ली स्मार्ट सिटी बन सकती है क्या? क्योंकि आप ही ने शायद कहा कभी कि ये एक कुछ हिस्सा है एलजी साहब का, एक डीडीए का, एनडीएमसी का। तो
हिस्से भी नहीं है। प्रॉब्लम क्या है कि आप एक सड़क से निकलिए तो सड़क पे आपको कुछ खंबे दिखाई देंगे स्ट्रीट लाइट के, नाली दिखाई देगी, पार्क दिखाई देगा, पेड़ दिखाई देंगे, तो पता चलेगा तीन पेड़ एलजी साहब के हिस्से में आते हैं, दो नगर निगम के हिस्से में आते हैं, पांच डीडीए के हिस्से में आते हैं, क्योंकि वो नाले के इधर वाले पेड़ डीडी पीडब्ल्यूडी के, नाले के उधर वाले पेड़ डीडीए के, उससे उधर वाले पेड़ किसी और के।
जब आप सरकार का जो के साथ जो कांटों भरा ताज आता है वो पहनने को तैयार हुए थे, तब आपको अंदाजा नहीं था कि दिल्ली की ये हालत है।
तब भी हम तब भी कहते थे कि ये जो खंभों की जातियां बनाई हुई है ना, एक करनी है ये जातियां सारी, ये जाके अपनी सड़क पे निकले, इनमें से कोई तो कह सके कि किससे करना है।
जी जी,
अगर विधायक से कहना है तो फिर सारे खंबे विधायक के होने चाहिए। तो मैं फनी सा तर्क बताऊं, जब हमने कहा कि साहब हम ये दिल्ली के लोग सर्टिफिकेट वगैरह बनवाने एसडीएम दफ्तर में जाते हैं तो वहाँ रिश्वत की वजह से उनका काम होता नहीं, धक्के खिलाए जाते हैं, कल आ जाना, परसों आ जाना, ये कागज़ ले आना, वो कागज़ ले आना। हमने कहा साहब एक सिस्टम बना देते हैं, होम डिलीवरी ऑफ सर्विसेज। एक आदमी फ़ोन करेगा, सरकार का आदमी घर पे जाएगा, सारे सर्टिफिकेट सारे कागज़ वहीं देख लेगा, वहीं वेरीफाई कर देगा और बाद में उसका ऑनलाइन सर्टिफिकेट आ जाएगा। बड़ी अच्छी चीज़ थी, लागू हो गई है, पहले अभी लागू हुई है। जब हमने दो साल पहले इसकी फाइल एलजी साहब के पास भेजी तो एलजी साहब ने कहा ये आइडिया तो ठीक है, लेकिन ये जो लड़के जाया करेंगे घरों पे, इससे दिल्ली में ट्रैफिक बढ़ जाएगा। मैंने कहा जी वो पिज़्ज़ा डिलीवर करने जाते हैं तब नहीं बढ़ता।
अगर इसका आप फनी कह रहे हैं तो कई तरह की अड़चने भी लगाई गई। सुना था कि एक बार अभी तो आप जापान होके आए हैं, वहाँ पे इको सिटी में और तमाम स्कूलों में देखकर, पर एक दफ़ा आपको ऑस्ट्रेलिया शायद जाने का वीज़ा नहीं दिया गया, ये भी कोई प्रॉब्लम?
नहीं, वो सत्येंद्र जी को ऑस्ट्रेलिया जाने का नहीं दिया गया, मुझे ऑस्ट्रिया जाना था इसी हैप हाँ हाँ हैप्पीनेस कैरिकुलम पे वो करने के लिए वीज़ा तो उनको देना होता है दूसरे देश वालों को, हमारे यहाँ वालों को मिनिस्टर्स के लिए पॉलिटिकल क्लियरेंस देनी होती है।
सत्येंद्र जी को, हाँ, आपको ऑस्ट्रेलिया जाना था और उनको ऑस्ट्रेलिया जाना था, वीज़ा नहीं मिला। हाँ, तो वो नहीं मिला।
पॉलिटिकल क्लियरेंस नहीं दी। क्यों नहीं दी?
वजह?
बोले जी नहीं दे रहे बस।
मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि आपके आपकी पार्टी के अंदर जो एक पूरी इकट्ठा आप लोगों ने मूवमेंट शुरू की थी, बड़े सारे लोग छोड़ छोड़ के गए। हाल ही में आप ही के तरह पत्रकार से पॉलिटिशियन बने आशुतोष, वो भी निकल गए पार्टी से। अब शायद मुझे नहीं पता, शायद उनका मन नहीं लगा या जो भी हो, पर पार्टी को क्या इससे, आपकी पार्टी को, आपकी मूवमेंट को क्या नुकसान हुआ और आशुतोष का जाना?
हम्म मैं मैं इसको पॉजिटिव रूप में देखता हूँ नगमा। मैं ये देखता हूँ कि ये एक धर्म युद्ध है। आम आदमी पार्टी एक आंदोलन है, एक राष्ट्र को खड़ा करने के लिए लड़ाई है। उस लड़ाई में जो जितने दिन तक साथ दे दे उतने दिन तक अच्छा है।
पर आपके ऊपर, वो तो अच्छी बात है, पर आपके ऊपर जातिवाद हो, वादी होने का भी आरोप लगा। हालांकि आप इसकी राजनीति नहीं करते हैं। आशुतोष ने कहीं कहा था ये बात कि मुझे कभी भी इतने सालों में अपने नाम के आगे कभी अपना सरनेम लगाना नहीं पड़ा, पर जब मैं पॉलिटिक्स में आया तो ये करना पड़ा। और आतिशी मरलेना के ऊपर भी लेकर ये सरनेम और इसको लेकर और बनिया जाति, ये तमाम बातें सामने आई। तो पॉलिटिक्स की मैं आपकी मजबूरी थी, ये भी
भाई उन्होंने अब अब उन्होंने अगर लगाया तो उनको नहीं लगाना चाहिए था, अगर उनको नहीं तो वो ना लगाते।
मजबूरी होगी, कुछ कहा गया होगा।
अगर किसी ने कहा उनको मना कर देना चाहिए था।
आतिशी मरलेना के मामले में भी ये बात हुई थी।
नहीं, आतिशी मरलेना को लेकर काफ़ी बीजेपी ने कंफ्यूजन फैलाया। लोगों ने कहा साहब ये तो क्रिश्चियन है। मैंने कहा क्रिश्चियन है तो मान लीजिए होती भी, मतलब इंसान तो है, एजुकेशन पे काम तो कर रही है। तो उसमें काफ़ी विवाद हुआ। बीजेपी ने एक विवाद खड़ा किया, क्रिश्चियन आ गई, क्रिश्चियन आ गई। अब हमारे देश में होता है भाई मंदिर वाले नहीं आए, क्रिश्चियन वाले आ गए। वो बीजेपी का सारा डिस्कोर्स ये है।
तो आ, हाँ, तो आपको लगता है कि इस डिस्कोर्स में आप भी ट्रैप हो गए?
तो उसमें
अरविंद केजरीवाल जब बनियों के वहां जाएंगे तो कहेंगे मैं बनिया हूं।
नहीं, ट्रैप नहीं हुआ, बिल्कुल नहीं हुआ, बिल्कुल भाई ना नहीं, मुझे फक्र है इस बात पे कि मैं सिसोदिया खानदान से आता हूँ। लेकिन अगर मैं जातिवाद का पता है कहाँ प्रॉब्लम है, अगर मैं पार्टी में कहीं डिसीजन मेकिंग में बैठूं और मुझे लगे यार ये आदमी सिसोदिया है, इसको टिकट दे देते हैं, तब जातिवाद है। नहीं नहीं,
केजरीवाल जी ने ये किया ना, बनियों को टिकट दिया, ये आरोप तो है।
वो तो बनियों को भी मिलेगा। अब मतलब अरविंद केजरीवाल जी मान लीजिए बनिया है तो बनियों को टिकट नहीं देंगे। मैं मनीष सिसौदिया हूं, सिसौदिया सरनेम के किसी आदमी को टिकट नहीं मिलेगा, ये भी ठीक नहीं है।
आपने राज्यसभा में जो दो लोग भेजे, दो, एक को छोड़ के, वो दोनों बनिया हैं,
तो इस इसमें हाँ ठीक है, एक सिंह भी है।
बस उनको छोड़ के बाकी दो बनिया हैं।
अब अब उनको छोड़ के आप आप बोलोगे अगर
नहीं तो दो, दो वन टू वन का अगर आप देखिए तो मेजोरिटी, तो आरोप तो आपके ऊपर भी लगेगा।
आप आप नहीं, आप अरविंद केजरीवाल जी बनिया हैं आप कह सकते हो साहब, एक को छोड़ के दो बनिए हैं। आप उल्टा भी कह सकते हो मैं राजपूत समुदाय से आता हूं, आप उल्टा भी कह सकते हो दो को छोड़ के एक राजपूत है, आप ये भी कह सकते हो।
चलिए ठीक है, एक बात बताइए मनीष सिसोदिया जी कि आप लोग ये जो जातिवाद राजनीति जो है इतनी ज़्यादा हावी है, उसमें आप अपने को अगर ये राजनीति आप नहीं करते हैं तो आप क्या पाते हैं कि आप डिसएडवांटेज में हैं? और क्योंकि विकास विकास सब बात करते हैं एजेंडे की, पर इस पर राजनीति होती नहीं है, हो नहीं रही है।
नहीं नहीं,
अभी अब राहुल गांधी को अपना गोत्र बताना पड़ रहा है कि वो दत्तात्रेय कौन है, इस पर आप क्या कहेंगे?
ये दुर्भाग्य है, ये दुर्भाग्य है। देखिए, मैं अभी आप बात कर रहे थे, मैं जापान गया था और बड़ा इंटरेस्टिंग है, मैं आपसे शेयर कर रहा था कि जापान की यूनिवर्सिटी में मैं जब बैठा था उसी वक्त हमारे यहाँ ट्विटर पे मीडिया में खबरें कुछ चल रही थी खास, तो वहाँ मैं बैठ के उनसे बात कर रहा था। प्रोफेसर्स हमारे इंडिया के भी बच्चे थे, जापान के बच्चे थे, उनके साथ चर्चा हो रही थी। वो लोग हाइड्रोजन से कार चला रहे हैं, दुनिया भर में हाइड्रोजन कार का भी चलन बढ़ रहा है, मतलब एक्सपेरिमेंट्स हो रहे हैं। हम अपने देश में डिस्कस कर रहे हैं हनुमान जी की जाति क्या थी। तो मतलब इस सबसे देश को उठाना पड़ेगा। और मुझे लगता है education is the only way.
यही नहीं
आज हमारे लड़के लड़कियां पूरे दुनिया में, बहस तो इस बात पे होनी चाहिए ना। आज हमारे लड़के लड़कियां दुनिया की सारी सॉफ्टवेयर कंपनियों में खड़े होकर टॉप लेवल पे बैठ के सॉफ्टवेयर बना रहे हैं, लेकिन दुर्भाग्य देखिए हमारे लड़के लड़कियों को तो सिर्फ तनख्वाह मिल रही है। जापान में, अमेरिका की कंपनी में काम करते हैं, जापान में, मलेशिया में, पाकिस्तान में, इंडिया में कहीं भी वो सॉफ्टवेयर बिकता है तो पैसा भारत को नहीं मिलता, पैसा मिलता है अमेरिका की कंपनी को। साढ़े चार साल पहले आपको मैंडेट मिला था, आप यूनिवर्सिटीज़ में हिंदुत्व का एजेंडा लगाने की जगह आप हाइड्रोजन बनवाने का वो लगाते ना, आप एंटरप्रेन्योरशिप का लगाते। आपने सारी मेहनत की वहां पे संघी, आपने वहां पे हिंदुत्ववादी वीसीज लगाने में आपने सारी मेहनत की, आप उसमें सफल हो गए। जिस चीज में आपने मेहनत की आप उसमें सफल भी हैं, ऐसा नहीं कि आप फेल हुए हैं, पर जिस चीज में आपने सही दिशा में मेहनत ही नहीं की, बात आप खड़े होकर करते रहे हम डिजिटल इंडिया करेंगे, काम आप करते रहे विजय माल्या वाला।
जो बच्चे सड़कों पे पेन बेच रहे हैं और शिक्षा का अधिकार सबको बराबर है, लेकिन जो बच्चे सड़कों पे पेन बेच रहे हैं और झुग्गियों में रह रहे हैं, जो स्कूल तक जा ही नहीं पा रहे हैं, उसके लिए आपकी क्या योजनाएं हैं आगे?
अभी जो अटेंडेंस बढ़ी है ना हमारे हैप्पीनेस के करिकुलम से, आज ही इंडियन एक्सप्रेस में अभी स्टोरी छपी है, हैप्पीनेस की वजह से बच्चों की अटेंडेंस बढ़ी है, क्योंकि अटेंडेंस नहीं बढ़ती है, टीचिंग में प्रोसेस में खामी थी, बच्चा ड्रॉप आउट हो जाता है। अब ड्रॉप आउट हो जाता है तो एक बार स्कूल से आउट हुआ तो फिर वो बेचारा क्या करेगा? तो पहले स्कूल में उसको सस्टेन करना है, स्कूल को स्कूल में रिटेन करना है, उसको रिटेन की पॉलिसी बनानी है ताकि वो बाहर जा ही ना पाए।
दिल्ली में सर जो गवर्नमेंट हॉस्टल्स है फिलहाल दिलशाद गार्डन में एक ही है। तो सर क्या आपको नहीं लगता है कि दिल्ली में बहुत सारे गरीब बच्चे पढ़ते हैं, बाहर से भी आते हैं, तो उनके लिए और ज़्यादा हॉस्टल्स की ज़रूरत है?
मेरी पहली जिम्मेदारी दिल्ली के लोगों की सेवा करना है। उसके अलावा मैं बहुत सारा और काम कर सकता हूँ, विशफुल थिंकिंग्स हो सकती हैं। देश में जितने भी बेघर लोग हैं, काश मैं उनके लिए कुछ कर पाऊँ। दिल्ली में मैं ऐसी व्यवस्थाएं कर पाऊँ। देश में जिन बच्चों को देश भर में एजुकेशन नहीं मिलती है, मैं उनके लिए एजुकेशन की व्यवस्था कर पाऊँ, ये मेरी विशफुल थिंकिंग है। पर अभी मेरी प्राइम रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि दिल्ली के जितने लोग हैं, सबसे पहले मैं उनके लिए best of the best facilities create कर पाऊँ।
प्रदूषण नियंत्रण पर सरकार की क्या योजना है?
प्रदूषण नियंत्रण पे सरकार की सबसे पहली योजना तो ये है कि हम ई ट्रांसपोर्ट सिस्टम ला रहे हैं। कार से लेके, मतलब हमारा अगला 10-15 साल का हमने उसको रोल आउट प्लान शुरू कर दिया है कि पहले बसेस को सबको ई ट्रांसपोर्ट में बदलेंगे, फिर हम लोगों को प्रमोट करेंगे कि अपने मोटरसाइकिल, बाइक, इन सबको हम सब्सिडी दे रहे हैं। देखिए, पॉल्यूशन फैला कौन रहा है? पॉल्यूशन सरकारी दफ्तरों से कोई एक्सक्लूसिवली नहीं फैल रहा है, पॉल्यूशन तो हम सब लोग मिलकर फैला रहे हैं। मुझे अभी एयरपोर्ट पे कोई आदमी मिला, उसने मुझसे पूछा जी पॉल्यूशन को रोकने के लिए क्या कर रहे हैं? मैंने कहा मैं कर ये रहा हूँ कि यहाँ से एयरपोर्ट से उतरा हूँ, अभी मेट्रो में बैठ के अपने घर जाऊँगा, आप भी चलो साथ में, कार क्यों मंगाई थी?
ट्रांसपोर्ट यूज तो तब करेंगे जब इनफ पब्लिक ट्रांसपोर्ट होगा, तो वो नहीं है तो लोग जो चाहते हैं वो भी नहीं कर पाते हैं।
जब एनएफ पब्लिक ट्रांसपोर्ट होगा। बिल्कुल बिल्कुल। और हाँ
मेट्रोज भी अभी तक काफ़ी नहीं है।
आम आदमी पार्टी शुरुआती दिनों में लोकपाल बिल के लिए काफ़ी एफर्ट करती थी, मगर सर अब दिल्ली में मैसेज ये जा रहा है कि आम आदमी पार्टी इस पर काफ़ी सुस्त पड़ती जा रही है, इस पर सर कोई काम नहीं हो रहा और कोई बातें नहीं हो रही।
सर जी, आम आदमी पार्टी ने आने के छः महीने के अंदर पहले ही लोकसभा विधानसभा सेशन में लोकपाल बिल पास करके दे दिया, लेकिन अनफॉर्चुनेटली अभी क्योंकि वो सेंटर की मंजूरी के लिए पेंडिंग है, हमारे चौदह बिल थे वो उनके लिए हम बीच बीच में लड़ते भी रहते हैं, भाई करो। मजदूरी वाला बिल था जो अभी होके आया है, होपफुली लोकपाल बिल भी वो कर देंगे। हमारे एजुकेशन में रिफॉर्म के कई बिल हैं, वो वहाँ पेंडिंग पड़े हुए हैं। हमारी अपनी तनख्वाह का बिल है, हम बदनाम तो हो गए चारों तरफ से, तनख्वाह बढ़ा ली, तनख्वाह बढ़ी नहीं, वही बीस हज़ार रुपये मिलते हैं। आपको पता है दिल्ली में मेरी तनख्वाह चौवन हज़ार रुपये है। एक मिनिस्टर की तनख्वाह चौवन हज़ार रुपये, आप उम्मीद कर रहे हैं कि कुछ तो नंबर दो से कमा लेता होगा इसलिए उसको चौवन हज़ार रुपये में काम चलाना था, पर
पर मिनिस्टर्स की तनख्वाह तो तनख्वाह सिर्फ ऐसा ही होती है ना, बाकी चीजें तो मुफ्त होती हैं।
इसीलिए हाँ हाँ तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ ना, तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि वो अज्यूम कर लिया जाता है कि बाकी सब तो कमाएगा ही।
तो हम ओखला का एक एरिया लें बटला हाउस, तो वहाँ पे से इतनी ज़्यादा गंदगी होती है और अगर बारिश पड़ जाए तो वहाँ पे घुटने तक पानी भर जाता है और जगह नहीं होती निकलने के लिए।
अभी दिल्ली में बहुत सारी कॉलोनीज ऐसी हैं जो इसीलिए हम कह रहे हैं ना, अनऑथराइज कॉलोनीज में अगर हम नालियाँ नहीं बनवाएंगे, अब नालियाँ बनाने का प्रोजेक्ट पास किया तो सत्येंद्र जैन के ऊपर बोला 2006 में पैसा कमा लिया था उसने, तो हम तो फिर भी बनवा रहे हैं।
कॉर्पोरेशंस ये भी कह रहे हैं कि पैसे नहीं दे रही है आम आदमी पार्टी।
2015 के बाद से दिल्ली नगर निगमों को जितना पैसा मिला है उससे कहीं कम पैसा 2015 से पहले मिलता था, और इन्होंने लोन लिए हुए थे। सरकारें पिछले लोन काटती थी, हमने कोई लोन नहीं काटा, कोई इंटरेस्ट नहीं काटा, जितना इनका बनता था उससे ज़्यादा ही दिया हुआ है।
मैं पूछना चाहती हूँ कि क्या आपको अभी भी महसूस होता है कि आप एक पॉलिटिकल आउटकास्ट हैं और ये एस्टैब्लिश पार्टियां जो आपको काम नहीं करने दे रही, चाहे वो कांग्रेस हो चाहे वो बीजेपी हो?
देखिए, हमने कभी भी ये नहीं सोचा था कि ये एस्टेब्लिश्ड पॉलिटिकल सिस्टम जो थोड़ा सा मानसिकता में सामंतवादी भी है और भ्रष्ट भी है, ये हमें इतनी आसानी से रेड कारपेट वेलकम देने वाला है कोई। हम कभी भी रेड कारपेट, हमें पता था कि जिस रास्ते पे हम चल रहे हैं उसमें संघर्ष है।
फिर से मैं आपसे सवाल पूछूंगी, दो हज़ार उन्नीस में आम आदमी पार्टी खुद को कहाँ देख रही है? किसी
आम आदमी पार्टी खुद को दिल्ली में दिख रही है कि दिल्ली के सातों सांसद आम आदमी पार्टी के आएंगे। हरियाणा और पंजाब में हम पूरी शिद्दत से लड़ेंगे और वहाँ से भी जैसे बहुत अनएक्सपेक्टेड तरीके से चार सांसद पहले पंजाब से निकल के आए थे, उससे बेहतर हम परफॉर्म करके आएंगे।
बाकी जगहों पर क्या किसी के साथ किसी तरह के गठबंधन सहयोग, कांग्रेस के साथ अक्सर केजरीवाल नजर आ रहे हैं, अब
नहीं, हमारे हम <laughs> हम तो बहुत लोगों के साथ नजर आ रहे हैं, नहीं हमारा कोई गठबंधन नहीं हो रहा है।
कोई गठबंधन आपका नहीं होने वाला। आम आदमी पार्टी, राम मंदिर एक बड़ा मुद्दा है, चुनाव के पहले बन जाएगा, बनेगा या क्या स्टैंड है आपका उस पर?
मेरा स्टैंड है कि राम मंदिर और मस्जिद दोनों वालों से पूछ लो, और अगर दोनों की सहमति हो तो वहाँ एक अच्छी यूनिवर्सिटी बनवा दो।
जी।
हिंदुओं के बच्चे भी पढ़ें, मुसलमानों के भी पढ़ें, क्रिश्चियन के भी पढ़ें, भारतीयों के भी पढ़ें, विदेशियों के भी पढ़ें, सबके बच्चे पढ़ें, और वहीं से राम के सिद्धांतों को निकालो। राम मंदिर बनाने से राम राज्य नहीं आएगा, पढ़ाने से राम राज्य आएगा।
कांग्रेस के साथ जो आपका अलायंस नहीं हो पा रहा है, कांग्रेस के अंदर खबर है कि अजय माकन जो है वो इसके खिलाफ है,
पा रहा है <laughs> मैं सहमत नहीं हूँ इस बात से, पा रहा है जैसी स्थिति नहीं है।
नहीं? अरविंद केजरीवाल के साथ जब भी, वैसे एक आखिरी बात आपसे, जब भी इंटरव्यू हुआ या वो अक्सर सुनाई दिया कि वो गाने गा देते हैं, आपको भी कोई ऐसा शौक है? वैसे आपने भी टी एन कृष्णा का कॉन्सर्ट करवाया बड़े विरोध के बाद, तो शौकीन हैं आप?
नहीं, मुझे गाने सुनने का शौक है, आप गा सकते हैं।
<laughs> नहीं, किस तरह का शौक है आपको? कौन से गाने आपको पसंद है?
नहीं, मैं आर्ट एंड कल्चर का डिपार्टमेंट मैंने सीएम साहब से रिक्वेस्ट करके इसीलिए लिया था कि मैं पत्रकार भी रहा हूँ और रेडियो एंकर भी रहा हूँ।
आपने
दिल्ली में मेरा मानना है कि आर्ट एंड कल्चर सिर्फ इसलिए नहीं है कि हम कुछ अच्छे शो करें, आर्ट एंड कल्चर इसलिए कि शहर को एक तहजीब डेवलप होती है, शहर का आर्ट एंड कल्चर के साथ में एक, एक कर्व्स डेवलप होते हैं, शहर में लोगों की लाइफस्टाइल में कर्व्स डेवलप होते हैं। तो उसके माध्यम से मैं कोशिश कर रहा हूँ, वो चाहे टी एम कृष्णा साहब का शो कराना हो, जब मुझे पता चला कि उनका शो सिर्फ इसलिए रद्द कर दिया गया क्योंकि उन्होंने किसी एक पॉलिटिकल क्लास के खिलाफ कुछ बोला और या किसी पॉलिटिकल, तब मुझे प्रॉब्लम है। वो आदमी देश के खिलाफ कुछ बोले, ठीक है, मैं साथ खड़ा हूँ। किसी और के खिलाफ, ह्यूमैनिटी के खिलाफ बोले, पर एक पॉलिटिकल क्लास के खिलाफ बोला, आपने शो रद्द कर दिया, कोई बात नहीं, दिल्ली में हमारी सरकार है, हम, हम करा देंगे।
अगर कभी वो अरविंद केजरीवाल के खिलाफ बोलते थे तो भी आप शो कराते?
अरविंद केजरीवाल के खिलाफ बोलेंगे तो करा देंगे, देश के खिलाफ बोलेंगे तो नहीं कराएंगे।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आपका मनीष सिसोदिया इस बातचीत के लिए, धन्यवाद।
बहुत बहुत शुक्रिया।